Hello friends, मेरी estitching चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे हम कलीदार lehenga बनाना, जिसके लिए फ्रेंड्स मैंने ये कपड़ा लिया है। ये वेलवेट के ऊपर सीक्वेंस की कढ़ाई है। और देखिए मैं आपको थोड़ा सा समझाती हूँ। मैंने ये कली कट कर रखी है, मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई बताती हूँ। जैसे मुझे अपना lehenga 40 का बना के रेडी करना है, अब मैंने दो इंच बेल्ट के लिए निकाल के लिया है, तो ये 43 इंच की मेरी कली है, क्योंकि मुझे इसमें मार्जिन भी इसी के अंदर लेना है। आप जब भी lehenga बनाएं उसमें चार इंच का मार्जिन आप ज़रूर लें, क्योंकि lehenga थोड़ा लॉन्ग ही अच्छा लगता है। पट्टी हम अलग से लगाएंगे। और देखिए जैसे हमारी कमर है अड़तीस, और अड़तीस को हम बीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि बीस कली डालेंगे तो हमारा आएगा दो इंच, और मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है तो मैंने तीन इंच ली है टोटल ऊपर से कली की चौड़ाई, और नीचे से कली की चौड़ाई मैंने अठारह इंच ली है। और मैंने साढ़े छः मीटर फैब्रिक लिया है, जिसमें से lehenga ब्लाउज दोनों रेडी करेंगे। सबसे पहले आप कपड़े को लंबाई में बिछा लीजिए। तो मैंने साढ़े छः मीटर कपड़े को पूरा लंबा बिछा लिया है। अब जो मैंने कली ली है उसको बिल्कुल ऐसे ही कटिंग कर लेंगे हम, ठीक है। ये सबसे अच्छा तरीका है कि जितनी भी आपकी कमर है, जितनी जैसे आपको सोलह कली डालनी है तो आपको आपकी जितनी कमर है उससे डिवाइड कर लीजिए और उसमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन आपको ज़रूर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं हर कली को, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाती है इसलिए मैंने यहाँ से थोड़ी फास्ट की है, क्योंकि सभी कलियों को हमें एक जैसा ही कट करना है और बीच-बीच में नाप के भी देख लेना है। और ध्यान रखना है हमें ब्लाउज़ के लिए भी इसमें से फैब्रिक बचाना है एक मीटर। तो मैं जितनी मेरी ये बीस कलियां निकलेंगी उतने फैब्रिक से निकालने के बाद मैं इसमें से फैब्रिक बचा लूँगी अपने। और उनको जोड़ना ऐसे ही है, देखिए जैसे मैंने रख रखी है यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लेनी है। तो सभी कलियों को कट करके हम ऐसे ही जोड़ेंगे, क्योंकि जोड़ना में, जोड़ने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये कपड़ा मैंने ब्लाउज़ के लिए बचा लिया है अस्सी सेंटीमीटर, क्योंकि छत्तीस ब्रेस्ट का बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कली को सीधा रख लेंगे, दूसरी कली को हम इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे। और जो थोड़ी बहुत छोटी बड़ी होगी कली वो नीचे से बॉटम से होगी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी वो कैसे ठीक करना है। और ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा, थोड़ा बहुत फ़र्क होगा एक दो इंच का, वो मैं आपको बता दूंगी। तो देखिए यहाँ से ये एक कली बिल्कुल बराबर आई है। अब हम तीसरी कली लेंगे, उसको भी उल्टा करके रखेंगे और ऐसे सिलाई कर देंगे। मतलब जितनी भी मेरी कलियां हैं ये मुझे ऐसे ही जोड़ लेना है। आप इसे सोलह कली का भी बना सकती हैं, पंद्रह कली का भी बना सकती हैं, जैसा भी आपको घेरा चाहिए उस हिसाब से बना लीजिए। तो सभी कलियों को देखिए फ्रेंड्स मैंने जोड़ लिया है। ये देखिए पूरा एक गोल सर्कल मैंने बना लिया है, ये कमर का है, ये पूरा घेरा आप देख ही सकती हैं। अब देखिए जैसे छोटा बड़ा है कहीं कहीं से, ये देखिए जैसे ये यहाँ से बराबर है, थोड़ा सा कहाँ से निकला हुआ है हमारा, ये वाला कोना निकला हुआ है जो।
इसको भी हम कट कर देंगे। तो ऐसे ही हमने सभी को कट करके बराबर कर लिया है। ठीक है थोड़ा थोड़ा कट करना है आपको। ये देखिए, पूरा एकदम बराबर हो गया है नीचे से। अब हम क्या करेंगे, हम इसके लिए अस्तर कट कर लेंगे। तो ये बेल्ट है इसकी, जो हमने निकाल ली है कपड़े से ही। तो हम क्या करेंगे कि जो बेल्ट है हम दो इंच की रखेंगे। तो हमने ये पाँच इंच कपड़ा लिया है क्योंकि हमें एक इंच मार्जिन चाहिए, दो की बेल्ट रेडी हो जाएगी। तो आपको मार्जिन भी ज़रूर लेना है। तो ये हमने पाँच इंच लंबी और कमर के बराबर बेल्ट को तैयार कर लिया है। ये हमने केन केन ली है, ये हमने साढ़े तीन मीटर केन केन ली है। ये हमने तीन मीटर टाफेटा का फैब्रिक लिया है जिसको हम अस्तर में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले कपड़े को दो तह में बिछा लीजिए इस तरीके से। ठीक है, मैंने इसको बिछा लिया है। अब मैं एक कोना इसका पहले आप या तो लंबाई नाप लीजिए आपकी इसकी, लेकिन ध्यान रखना है आपको जो भी आपकी लहंगे की लंबाई है उससे आपको इसको तीन इंच कम रखना है। ठीक है, तो हम इसको ऐसे तिकोना कर देंगे। तिकोना करने के बाद जैसे हमारी यहाँ पे कमर आ रही थी अड़तीस, तो अड़तीस को फोर से डिवाइड कर तो दस इंच आएगा। मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लेके ग्यारह इंच ले लिया है। और अब यहाँ से हम लंबाई लेंगे। तो लंबाई में आपको जैसे मैंने बताया है कि इसमें दो इंच ऊपर बेल्ट का निकाल के मैं इसकी जो टोटल लंबाई है वो यहाँ से आप अड़तीस का जैसे हमारा तैयार होगा ये, और उसमें हमें मोड़ने के लिए भी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ हम इसमें एक इंच ही एक्स्ट्रा ले, मतलब टोटल हम अड़तीस ही ले रहे हैं इसको। तो यहाँ से आप इसको चालीस भी ले सकते हैं क्योंकि केन केन भी लगेगी, तो मैं अड़तीस ले रही हूँ क्योंकि लहंगे की लंबाई चालीस है तैयार। तो इसको हम कट कर लेंगे क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा ही मोड़ूंगी इसको। और, और मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा थोड़ा सा बढ़ा लिया है क्योंकि लहंगे से जो आपका मेन फैब्रिक है उससे बड़ा लटकना नहीं चाहिए अस्तर, उससे ऊंचा ही रहे। अब जो यहाँ से भी छोटा बड़ा फैब्रिक निकला हुआ है उसको भी हम यहाँ से कट कर देंगे। तो ये देखिए ये पूरा हो गया है। अब इसको हम इस तरीके से कट नहीं करेंगे, इसको पूरा एक सर्कल में ही रखेंगे और यहाँ पे केन केन के लिए निशान लगाएंगे। तो ये साढ़े तीन मीटर केन केन है मेरी, मैं आपको बता दूंगी ये मोड़ के हमें लगानी है। इसकी जो टोटल लंबाई है हमारी, ये देखिए वो यहाँ से आ रही है अठारह इंच। तो हम इसको मोड़ के लगाएंगे ताकि अच्छा फ्लेयर आए lehenga में। तो हम इसको भी साइड हटा देते हैं और निशान लगा लेते हैं इसमें। तो हम जिसमें डबल लगाएंगे जो केन केन है पतली पतली सी, तो नीचे से पहले आप छः इंच छोड़ के और यहाँ से निशान लगा लीजिए तेरह इंच पे। तो एक लाइन तो मेरी यहाँ पे लगेगी केन केन की, तो टोटल मुझे दो लाइनें लगानी है। ये ये देखिए यहाँ से पूरे में हम इस निशान को लगा लेंगे हाफ में, और हाफ में फिर पलट के लगा देंगे। तो देखिए मैंने दोनों साइड को ये निशान लगा दिए हैं। अब मैं इनके ऊपर केन केन लगाऊंगी। तो केन केन को डबल करके ऐसे बॉक्स प्लेट डाल लेंगे।
ये देखिए केन केन को मैंने मोड़ लिया है और मोड़ने के बाद फिर हमें क्या होता है कि इसमें से ये खिंचेगी नहीं। जब हमने जैसे 18 इंच थी इसकी लंबाई तो मैंने उसको मोड़ दिया है। अब देखिए मैं दूसरी पट्टी भी ऐसे ही रेडी करूँगी और प्लेट मैं लगभग एक से डेढ़ डेढ़ इंच की डाल रही हूँ। अब ये मैंने दोनों पट्टियों को रख लिया है। अब इन्हीं के ऊपर हमें जो निशान थे उनके ऊपर सेट कर देंगे इनको। आप चाहें तो एक ही पट्टी इसमें लगा सकती हैं। नीचे से मैंने एक इंच का बॉटम मोड़ लिया है। सिंपल ही आप पीको भी कर सकती हैं। पहले हम इस वाली पे लगाएंगे जो नीचे वाली पट्टी थी और फिर हम ऊपर वाली पे लगा लेंगे। तो ऐसे ही इनके बीच में थोड़ा सा गैप रखते हुए हम पूरे ही केन केन को अपने को लगा लेंगे दोनों में। तो अगर आपको ज़्यादा घेर वाला और थोड़ा सा हैवी लुक चाहिए तो आप दो लगा सकती हैं, वरना आपका एक में भी अच्छा हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है दो लगाएं आप। तो यहाँ से देखिए दूसरे को भी हम सेम ऐसे ही रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये लहंगे को भी एक साइड से सिल लिया है और केन केन को भी लगा के एक साइड से सिल लिया है, मतलब वो बंद हो गई है पूरी। अब दोनों को इस तरीके से पकड़ेंगे और इनका कमर वाला हिस्सा हम ऐसे सिलाई कर देंगे। हमने साइड में जिप भी लगा ली है। ये देखिए जिप का वीडियो चैनल पे अपलोड है, आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। साइड की जिप है, वरना आप यहाँ पे हुक्काई भी लगा बना सकते हो। एक्स्ट्रा जिप को कट करके हम इसको पहले कमर वाले हिस्से को सिलाई कर लेंगे और फिर अपनी बेल्ट लेंगे और यहाँ से बेल्ट को ऐसे उल्टा करके रखेंगे सीधी साइड को और फिर इसको ऐसे पलट देंगे राइट साइड को ही इस तरीके से। और यहाँ पे हम इसमें पिन लगा देंगे ताकि इसमें झोल ना पड़े। और पूरा पिन विन लगाने के बाद फिर इसका बॉटम रेडी करेंगे। तो देखिए केन केन भी लग गई है हमारी, ऊपर से बेल्ट भी लग गई है और यहाँ से हम नीचे का घेरा तैयार कर लेंगे। तो जिसके लिए हम जो पेपर पेस्टिंग आत, आती है मोटी वाली चिपकाने वाली, हम वो लेंगे। और ये देखिए ये हमारा अस्तर भी इससे लगभग दो से तीन इंच ऊंचा है, तो ये बिल्कुल भी नहीं लटकेगा। तो ये मैंने पेपर पेस्टिंग ली है जो ऑलरेडी ये तैयार है हमारी, इसकी चौड़ाई तीन इंच है। आप इससे भी बड़ी भी ले सकते हो, ये छः इंच की भी आती है, लेकिन मैंने तीन इंच चौड़ी ली है। इसको हम इस कपड़े पे चिपका लेंगे। ये मैंने घेरे के बराबर कपड़ा ले लिया है, अस्तर वाला ही, इसकी चौड़ाई मैंने छः इंच ली है। जैसे हमारी पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई है तीन इंच, तो मैंने इससे डबल लिया है कपड़े को, ताकि ये पूरा कपड़ा इसके ऊपर कवर हो जाए पेपर पेस्टिंग के ऊपर, ये दिखनी नहीं चाहिए। तो हम तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम इसको लगभग आधा इंच छोड़ के तब प्रेस करेंगे क्योंकि उस पर सिलाई लगेगी हमारी। तो पूरी पेपर पेस्टिंग को प्रेस कर लिया है। अब जो आधा इंच का कपड़ा हमने रखा है उसके ऊपर ऐसे रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। ध्यान रखें पेपर पेस्टिंग बहुत हार्ड है हमारी, तो उसके ऊपर आपको सिलाई नहीं चलानी है, वरना आप जब मोड़ोगे तो वहाँ से वो एकदम उठा हुआ लगेगा। तो इसीलिए कपड़े को थोड़ा सा एक्स्ट्रा मतलब साइड में करके प्रेस करें पेपर पेस्टिंग को। और पूरे ही घेरे के ऊपर हम इसको लगा लेंगे सीधी साइड को पेपर पेस्टिंग को उल्टा करके। और जो लास्ट का जॉइंट होगा उनको भी दोनों को सिल लेंगे, जो थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा पट्टी बैठेगी उसको कट कर देंगे हम।
तो यहाँ से देखिए पूरे में लगा दिया है हमने, यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया है इसको। अब इसको हम सीधी साइड को पलट देंगे ऐसे, और पहले हम जो कपड़ा है हमारा वो मोड़ लेंगे हम, ताकि हमें दिक्कत ना हो इसे मोड़ने में। तो यहाँ से देखिए मैं सभी पूरे कपड़े को अंदर की साइड मोड़ रही हूँ और फिर पूरा हम इसको रॉन्ग साइड को पलट देंगे। तो इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो देखिए पूरा कपड़ा मुड़ गया है। अब मैंने लहंगे को उल्टा कर लिया है। अब इसमें जैसे हमारे लहंगे में तो कलियां हैं और ये पट्टी है स्ट्रेट एकदम सीधी, तो इसमें छोटी-छोटी हमारी प्लेट्स आएंगी लगभग चार से पाँच पाँच इंच की दूरी तक। तो वहाँ पे हमें छोटी सी एक प्लेट बना के लगा देनी है। ये देखिए यहाँ से पूरे में हम इस प्लेट को बना लेंगे और लगा देंगे ताकि इसमें आगे की साइड झोल ना दिखे। और वो प्लेट आपकी बाहर की साइड नहीं दिखेंगी क्योंकि वो अंदर आएंगी तो अंदर की साइड पता भी नहीं लगेगा कहाँ पे हैं। तो ऐसे ही हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये पूरा हमने फिनिशिंग के साथ कंप्लीट कर लिया है। केन केन वगैरह सब कुछ हमारा रेडी है। अगर आपको कहीं पे कोई डाउट हुआ है समझने में या फिर कुछ भी है तो आप नीचे कमेंट करके हमें पूछ सकती हैं। ये देखिए काफ़ी घेरे वाला lehenga है, मैंने पहन के भी दिखाया है। तो देखिए फ्रेंड्स जो हमारा lehenga है वो बन के रेडी है। इसका ब्लाउज दुपट्टा भी आपके साथ हम जल्दी शेयर करेंगे। तो lehenga आप देख ही सकती हैं काफ़ी घेरेदार है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। धन्यवाद आप सभी का।